के अकॉर्डिंग ये अपडेट Apple यूजर के लिए बैड हो सकती है। According to the new rumours Apple अपने iPhone 16 Pro मॉडल में अगेन टाइटेनियम बॉडी यूज करने वाला है with more polished glossy frame. तो Apple इसको improve material and colour processing के थ्रू बनाने वाला है। Apple जो टाइटेनियम मटेरियल यूज करने वाला है वो एक स्क्रैच रेसिस्टेंट मटेरियल के साथ नहीं होगा, मीनिंग यहाँ पर मोर स्क्रैचेस आने वाले हैं ऑन ए साइड फ्रेम। तो Apple इस बार ट्राई कर रहा है मोर शाइनिंग फोन बनाने की। तो फर्दर हमारे पास अपडेट सोनी डिक्सन के द्वारा आ रही है। तो सोनी डिक्सन के द्वारा ट्विटर पर Apple के non pro and pro devices की मेटल डम्मी की पिक्चर अपलोड करी गई है। एंड यही नहीं, यहाँ पर ऐसी फोर मॉडल की भी डम्मी यूनिट बाहर निकल के आ रही है। तो जो फर्स्ट पिक्चर यहाँ पर सोनी डिक्सन ने अपने ट्विटर हैंडल पर अपलोड करी है वो है iPhone 16 के नॉन प्रो डिवाइसेस के बैक कवर की। तो जिससे ये साफ पता चल रहा है कि हमें जितने भी यहाँ पर अपडेट मिल रही थी पिछले कुछ मंथ से वो एब्सोल्युटली रियल थी। हाँ गाइस, Apple इस बार अपने iPhone के नॉन प्रो डिवाइसेस में वर्टिकल कैमरा डिजाइन लेके आने वाला है। अगेन हमें टू कैमरा सेटअप मिल जाएगा विद ए फ्लैश लाइट। तो ये बात फर्दर और भी ज्यादा कंफर्म हो जाती है जब हम बात करते हैं सोनी डिक्सन के द्वारा ट्विटर पर अपलोड करी गई नॉन प्रो मॉडल्स की मेटल डम्मी यूनिट के बारे में। तो ये सभी डमी यूनिट्स फोन के केसेस एंड एसेसरी मेकर्स के लिए होती हैं, ताकि फोन आने से पहले ही फोन की एसेसरी रेडी हो जाए। तो हर साल की तरह हमें पहले ही डमी यूनिट की पिक्चर मिल जाती है, जिससे हमें काफी हद तक ये गेस लग जाता है कि आने वाले अपकमिंग iPhone में हमें कैसा डिजाइन देखने के लिए मिलेगा। तो अलोंग साइड अगर हम बात करें iPhone के प्रो डिवाइसेस की, तो जो यहाँ पर मेटल डमी यूनिट की पिक्चर हमारे पास आ रही है तो उससे हमें बैक डिजाइन में कुछ खास चेंजेस नजर नहीं आ रहे। तो अगर इसके साइड फ्रेम की बात करें तो जैसे हमें काफी टाइम से हमें अपडेट मिल रही थी कि Apple के नॉन प्रो मॉडल्स में हमें कैप्चर बटन देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो अगर हम इस मेटल डमी पिक्चर को देखते हैं तो यहाँ पर हमें साइड में सभी यूनिट में हमें एक्शन एंड कैप्चर बटन दिखाई दे रहा है। तो अगर हम इस मेटल डमी पिक्चर्स को सच मान के चलते हैं तो हो सकता है कि इस बार हमें नॉन प्रो मॉडल्स में एक्शन एंड कैप्चर बटन भी देखने के लिए मिल जाए। तो गाइज इसके बारे में आपका क्या कहना है कि Apple को अपने जो प्रो मॉडल्स में आने वाले फीचर को सेम यूज करना चाहिए अपने नॉन प्रो डिवाइसेस में, या फिर एक्सक्लूसिव रहने देना चाहिए प्रो डिवाइस के लिए। तो इस कैप्चर बटन को लेके हमें एक फर्दर अपडेट आ रही है कि Apple इसको मैकेनिकल बटन तो बनाने ही वाला है, तो इस बटन की जो सरफेस होने वाली है उसको भी कैपेसिटिव सरफेस बनाने वाला है, जो कि अलाउ करेगी zoom in and zoom out करने में। तो मीनिंग that ये बटन एक जेस्चर की तरह काम करने वाला है। तो कैप्चर बटन की एग्जैक्टली क्या पोजीशन होने वाली है इस डमी में हमें काफी ज्यादा कंफर्म हो जाता है। तो Apple इसको एग्जैक्टली वहां पर ही सेट करने वाला है जहां पर हमें एम एम वेव एंटीना देखने को मिल जाता है।
Last but not the least तो वीवो की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग Apple अपने प्रो डिवाइसेस में रोज कलर वाले मॉडल को भी इंट्रोड्यूस करने वाला है, जो कि सेम टेक्नोलॉजी को यूज करके बनाया जाएगा, जो कि Apple ने अपने iPhone 15 एंड 15 plus में यूज करके बनाया था। तो गाइस ये थी सभी updates regarding Apple. I hope कि आपको जो वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए हो या पुराने हो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो make sure hit the subscribe button. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Peace out.